Back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम आपको Ssc mts 2021 वाली वैकेंसी को लेकर अपडेट हम देने वाले हैं कि Ssc की तरफ से mts की वैकेंसी को लेकर अपडेट सामने निकल के आ चुकी है। इसमें Ssc की तरफ से बताया गया है कि आपकी वैकेंसी जो है कब से अप्लाई हो गई है और इसमें एग्जाम डेट क्या रहने वाली है और इसका क्लोजिंग डेट क्या रहेगा, सारी चीज़ को लेकर आज की इस वीडियो में हम ये जानकारी देने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी जुड़ी वीडियो की अपडेट की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इस पीडीएफ को ओपन करके रखा है। आप यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये पीडीएफ कैलेंडर है 2021-22 वाली जो Ssc की तरफ से जारी किया गया है। और जैसे आप नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो थर्ड नंबर आपको देखने को मिल जाएगा मल्टीटास्किंग स्टाफ सिलेक्शन 2021। यहाँ पे बताया गया कि इसका अप्लाई कब से होगा। ये अप्लाई आपको 22/3/2022 में अप्लाई होगा, यानी मई के मंथ में आपको, सॉरी दोस्तों ये मार्च के मंथ में आपको 22 तारीख को अप्लाई होगा। और यही इसकी बात करके इसकी क्लोजिंग डेट क्या रहने वाली है, तो ये क्लोजिंग डेट इसको 30/4/2022 इसकी रहने वाली है क्लोजिंग डेट। आप इतना तक के भीतर आप अप्लाई कर सकते हैं मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ 2020 यानी mts। और इसकी बात करें कि इसकी एग्जाम डेट क्या रहने वाली, एग्जाम डेट भी यहाँ पे जो घोषित कर दिया गया Ssc की तरफ से, ये जो है जून 2022 जो है 22 तारीख जून के मंथ में ये इसका एग्जाम डेट रहने वाला है। सो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में आपने जाना कि mts की वैकेंसी की अप्लाई कब से होगी और इसका एग्जाम डेट क्या रहने वाला है। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हम जैसे ही इसकी अप्लाई शुरू हो मैं आपको वीडियो में बना को आपको मैं प्रोवाइड करा दूँ कि आप इसे कैसे अप्लाई कीजिएगा। सो आई आप हमें इस वीडियो में कमेंट कीजिएगा कि आप जो है कि, किस चीज़ के लिए आप इंटरेस्टेड हैं फॉर्म भरने के लिए Ssc की में, ताकि मैं जिस चीज़ में अप्लाई करूँ आपको सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching this video.